इस question में A plus B gives A3B2 unbalance, तो balance कर दीजिए, ये 3A हो गया, ये 2B हो गया, फिर consecutive reaction है, sequential reaction है, है ना, तो इसके बाद कौनसी reaction हो रही है? के A3B2 plus C, के उस A3B2C2, तो balance कर लीजिए, अब शुरू में कह रहे हैं कि 3 mole है, इसके भी, इसके भी, इसका 0, limiting reagent, चेक कर लीजिए, कि किसका most by stoichiometric coefficient value, बोलो coefficient value कम आ रहा है, वो ही limiting reagent होगा, तो 3 by 2, इसका 3 by 3, तो इसका 1.5 आ रहा है, ये value, इसका 1 आ रहा है, तो ये limiting reagent हो गया, तो ये axis reagent हो गया, तो ये controlling data हो गया, reaction को आगे बढ़ाएगा, और इस proportion में आगे बढ़ाएगा, तो यहाँ 3 के लिए 2, तो 1 के लिए 2 by 3, तो 3 के लिए 2 by 3 into 3, ऐसे कैसे आप इसमें unitary method लगाईए, 3 से 1, है ना, और data भी 3 है, तो यहाँ इसका 1 mole होगा, और यहाँ इसका 1 mole बज़ गया, अब इस 1 mole को यहाँ copy कर लीचिए, इसका 1 mole शुरू में दिया ही हुआ है, और 0, अब limiting reagent देखिए, उसी concept से moles by stoichiometric efficient, तो हमारा यह कम आ रहा है, तो यह limiting reagent हो गया, तो यह अब controlling data हो जाएगा, और इस proportion को follow करते वे, हम आगे previous बनाएंगे, तो यह 0 हो गया, 2 से 1, तो 1 से 1 by 2 unitary method, 2 से 1 बन रहा है, तो 1 से कितना बन गया, 1 by 2, इधर देखिए, 2 से 1, तो 1 से कितना चीएगा, इसका, इसका half, इसका half mole remaining रह जाएगा, अब options को देख लीजे, 1 mole of A3, B2, C2 is formed, half mole हो रहा है, वो B में दियो है, half mole of A3, B2 is formed, half mole of A3, B2 is left if finally, तो B and D are the correct options.